नमस्ते, मैं धर्मेंद्र नाथ त्रिपाठी। हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को भाई दूज का त्योहार मनाया जाता है। दिवाली के दो दिन बाद इस साल दिवाली पर सूर्य ग्रहण के कारण लोगों के मन में तिथियों को लेकर थोड़ा संदेह है, पर ज्योतिष अनुसार 26 अक्टूबर को ही भाई दूज मनाएँ। दरअसल इस साल कार्तिक कृष्ण पक्ष की द्वितीया तिथि 26 व 27 अक्टूबर दोनों दिन लग रही है। 26 अक्टूबर को दोपहर दो बजकर तिरतालीस मिनट से भाई दूज का पर्व शुरू होगा, जो कि 27 अक्टूबर को दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। इस दिन भाई को तिलक करने का शुभ मुहूर्त दोपहर बारह बजकर चौदह मिनट से बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। साथ ही भाई दूज की पूजा का शुभ मुहूर्त है। कई जगहों पर उदया तिथि के हिसाब से भाई दूज का पर्व 27 अक्टूबर को मनाया जाएगा। 27 अक्टूबर को भाई दूज का शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर सात मिनट से दोपहर बारह बजकर छियालीस मिनट तक रहेगा। भाई का तिलक करने का समय बारह बजकर चौदह मिनट से बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक, यानी लगभग 33 मिनट की अवधि तक। भाई दूज पर हमें किसकी पूजा करनी चाहिए, इसके बारे में थोड़ा सा बताता हूं। शास्त्रों के अनुसार भाई दूज के दिन यमराज, यमदूत और चित्रगुप्त की पूजा करनी चाहिए। इनके नाम से अर्घ और दीपदान करना चाहिए। भाई दूज पर टीका लगाने की भी कुछ प्रथाएँ हैं, जैसे भाई दूज का पर्व रक्षाबंधन की तरह ही भाई बहन के आपसी प्रेम और स्नेह का प्रतीक होता है। भाई दूज के मौके पर बहन भाई के माथे पर टीका करती है, उसकी आरती उतारती है और उसकी लंबी उम्र की कामना करती है। ये प्रथा सदियों पुरानी है। इस दिन बहन भाई को अपने घर बुलाती है और अपने घर भोजन कराती है। इसके बाद उन्हें सूखा नारियल देकर भाई की सुख समृद्धि व खुशहाली की कामना करती है। पौराणिक मान्यता है कि भाई दूज के दिन बहनों के घर भोजन करने से भाई की उम्र बढ़ती है। आइए जानते हैं भाई दूज का शुभ मुहूर्त, मंत्र और भाई को तिलक करने की सही विधि के बारे में। भाई दूज पर अपने भाई को तिलक करने की विधि इस तरह है।
सबसे पहले सुबह स्नान करके साफ सुथरे कपड़े पहने और भगवान का पूजन करें। मुहूर्त से पहले भाई के तिलक के लिए थाल सजा लें। थाली में कुमकुम, सिंदूर, चंदन, फल, फूल, मिठाई, अक्षत और सुपारी रख लें। पिसे हुए चावल के आटे या घोल से चौक बनाएं और शुभ मुहूर्त में इस चौक पर भाई को बिठाएं। इसके बाद भाई को तिलक लगाएं। तिलक करने के बाद फूल, पान, सुपारी, बताशे और काले चने भाई को दें और उसकी आरती उतारें। तिलक और आरती के बाद भाई को मिठाई खिलाएं और अपने हाथों से बना भोजन कराएं। तिलक लगाते समय अगर हो सके तो इस मंत्र का उच्चारण करें। गंगा पूजे यमुना को, यमी पूजे यमराज को, सुभद्रा पूजे कृष्ण को, गंगा यमुना नीर बहे, मेरे भाई आप बढ़े फूले फलें। भाई दूज की एक कथा भी है। भगवान सूर्य नारायण की पत्नी का नाम छाया था। उनकी कोख से यमराज और यमुना का जन्म हुआ था। यमुना यमराज से बड़ा स्नेह करती थी। वह उनसे बराबर निवेदन करती थी कि इष्ट मित्रों सहित उसके घर आकर भोजन करें। अपने कार्य में व्यस्त यमराज इस बात को टालते रहते थे। कार्तिक शुक्ल का दिन आया। यमुना ने उस दिन फिर यमराज को भोजन के लिए निमंत्रण देकर उसे अपने घर आने के लिए वचनबद्ध कर लिया। यमराज ने सोचा कि मैं तो प्राणों को हरने वाला हूं, मुझे कोई भी अपने घर नहीं बुलाता। बहन जिस सद्भावना से मुझे बुला रही है उसका पालन करना मेरा धर्म है। बहन के घर आते समय यमराज ने नरक निवास करने वाले जीवों को मुक्त कर दिया। यमराज को अपने घर आया देखकर यमुना जी की खुशी का ठिकाना नहीं रहा। उन्होंने स्नान कर पूजा करके व्यंजन परोसकर भोजन कराया। यमुना द्वारा किए गए आतिथ्य से यमराज ने प्रसन्न होकर बहन को वर मांगने का आदेश दिया। यमुना ने कहा कि भद्र, आप प्रतिवर्ष इसी दिन मेरे घर आया करो। मेरी तरह जो बहन इस दिन अपने भाई को आदर सत्कार करके टीका लगाएगी उसे तुम भय से मुक्त कर देना। यमराज ने तथास्तु कहकर यमुना को अमूल्य वस्त्राभूषण देकर यमलोक की राह ली।
इसी दिन से पर्व की परंपरा बनी। ऐसी मान्यता है कि जो आतिथ्य स्वीकार करते हैं, उन्हें यम का भय नहीं रहता। इसलिए भैया दूज को यमराज तथा यमुना का पूजन किया जाता है। इस प्रथा की मान्यता का सार यह है कि यम द्वितीया यानी भाई दूज के दिन यमराज अपनी बहन के घर दोपहर के समय आए थे और बहन की पूजा स्वीकार करके उनके घर में भोजन किया था। वरदान में यमराज ने यमुना को कहा था कि भाई दूज यानी यम द्वितीया के दिन जो भाई अपनी बहनों के घर आकर उनकी पूजा स्वीकार करेंगे, अपने माथे पर बहन से तिलक लगवाएंगे, उनके घर भोजन करेंगे, उनकी अकाल मृत्यु कभी नहीं होगी, यानी उन्हें अकाल मृत्यु का भय कभी नहीं रहेगा। यह एपिसोड यहीं समाप्त करता हूं। चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाले एपिसोड्स भी मिलते रहें। नमस्कार।